ये Madhya Pradesh को आप मित्र प्रदेश कहिए कि यहाँ पे एक दूसरे के साथ ये विरोध करना जानते हैं, लेकिन वैमनस्य की राजनीति नहीं करते।
जी वो तो है।
ये मैं अपने गर्व के साथ बहुत, बहुत होश व हवास में Madhya Pradesh के लिए बोल सकता हूँ कि Madhya Pradesh के अंदर वैमनस्य नहीं है, लेकिन विरोध है। तो विरोध तो विचारों का होता है और वैमनस्य व्यक्तियों के प्रति होता है। तो ये व्यक्ति केंद्रित बात नहीं होती जहां तक मुझे लगता है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो द सूत्र के कार्यक्रम में उमंग भी बैठे हैं, अरुण भाई भी बैठे हैं, जीतू भी बैठे हैं, प्रहलाद भैया बैठे हैं, राकेश भैया बैठे हैं, उदय भैया बैठे हैं, नरोत्तम भैया बैठे हैं।
प्रहलाद जी और जीतू अगल बगल बैठे हैं।
और सबसे बड़ा तो जोड़ने जुड़ाने का अगर आपके पास कहीं कारखाना है,
हम्म।
बाधा अगर कहीं पर हो तो आप एक व्यक्ति को भेज दीजिए, नरोत्तम मिश्रा जी को, वो उसको साथ देंगे। भैया के अंदर वो गुण है। तो इस
भैया के अंदर वो भी गुण है।
हम, मतलब हमारा यही मानना है कि भैया तो बाधक को साधक बना देते हैं। भैया के लिए कोई भी पत्थर जो होता है वो सीढ़ी का काम करता है। भैया पत्थर मानते ही नहीं है। ऐसा हमारा जो अनुभव है एक लंबे संपर्क के हिसाब से, तो भैया ने कभी भी, तो ये Madhya Pradesh की एक बहुत बड़ी क्वालिटी है, ये हमने देखा है। और इसलिए ये कालांतर में आने वाले समय में अभी एक मध्य कहलाता है, लेकिन आने वाले समय में ये मित्र प्रदेश के तौर पे कहीं ना कहीं जाना जाएगा।